हलो दोस्तों स्वाक्त है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर आप मेरे हाथ में देख रहे हैं गुनों से भरपूर चावल राइस जिसका सेवन लगभग हर घर में किया जाता है आज मैं आपके साथ चावल के पाने की मतलब चावल के मांड की बहुत ही अमेजिंग क्योंकि दोस्तों चावल के मांड में एंटा एक्सिदेंट्स वाइटमन मिनरल्स भरपूर होते हैं जो कि बालों को काला करने में बालों को घणा करने में बालों की ग्रोथ को तेजी से बढ़ाने में बालों का जड़ना रोकने में बहुत ही जादा है आप में इससे कुछ कुछ लोगों ने सुना होगा देखा होगा कि चाइना का एक गाउं है जिसका नाम है यहाऊं की वहां कि तरह भरपूर फाइदा ले सकते हैं चावल की मांड से तो रेमरी को त्यार करने के लिए दोस्तों आपको कम से कम 6 से 7 चमच चावल के चाहिए सबसे पहले चावल को आपको पानी से अच्छे से धोलीजिए धोर मीटी डस होती है चावल पर तो अच्छे से धोलीजिए 3 से 4 बार पानी से अच्छे से उसके बाद ही आप रेमरी को त्यार करना शुरू कीजिए चावल को साफ करने के बाद दोस्तों इसमें कम से कम 1.5 गलास पानी का अड़ करेंगे तो 1.5 से 2 गलास पानी का अड़ करने के बाद अभी दोस्तों चावल को अच्छे से पकाएंगे low to medium flame पर जब तक चावल अच्छे से पकना जाएं तक तक पकाते देंगे वीच बीच में चलाते हूँ. चावल पकने के बाद दोस्चों, जाहिर सी बात हुथ ह। चावल को आप को इस्वाल पारे को रेम Horse की लिए तो गैस का फलीम पंद करेंगे और चावल के मांड को अलग कर लेंगे चावल से. चावल का मांड दोस्तों एक पैंड में अलग ले लिया है ये तकरीबर एक ग्लास है और इसका टेक्च्छर आपको दिखा देती हूँ पतला है ठीक है चावल का मांड गारा नहीं होना चाहिए अचा अब दोस्तों हम गैस का फ्लेम ओन करेंगे लेकिन धीम याज पर लो फ् मात्रा में होते हैं जो के 服 डूर की इसतमार करने से पहले इनको साफ करना जरूरी है क्युक्त दूर्र मीटी तो होती है फूल पत्यों पर तो पानी से पहले साफ कर लीजिगा फिर इसमें आड़ कीजिएगा इसके बाद दोसो आप स्क्रीम पर लिटे गुणों से भरपूर गुड़हर की पतियां ही विस्की स्लिप्स ये बालों को काले करने में बालों की ग्रोथ को तेजी से बढ़ाने में में आड़ाक पास ज्यादा फूल है तो आप ज्यादा लीजेगा फिलहार मैं एक ही फूलका इसमाल कर रहे हो और इसके आड़ अड़ करेंगे नारेल का तेल मैं यहां पर कॉल्ड क्रेस्ट बरजिं और औॅल का को तह सिमाल कर रहे हूं आप को जबी और एम ले सकते हैं कि अगर आप इस रेमडी को इफेक्टिव बनाना चाहते हैं फाइदा लेना चाहते हैं तो गैस का फ्लेम पर रही रखिएगा वीच पेंच चलाते हुए इस मैजिकल डिकोटिशन को पकाएंगे दोसों इस रेमडी का समाल आट साल के बच्चों से लेकर बड़े विजुरुप तक रिसमाल करके इसका भरपूर फाइदा ले सकते हैं तो इस सब डिकोट्शन को हम तक्रीवन 10 मिनट के लिए पकाने बाले हैं लो फ्लेम पर तक्रीवन 10 मिनट हो चुके हैं तो गैस का फ्लेम बंद करेंगे और इसे हल्का सठंडा होने के लिए छोड़ के इसके बाद इ और चाहे तो माइल्ड शेंपू से अपने बालों को धो सकते हैं हप्त में दो बार आपने इसका समाल करना है साथ से लेकर आठ में लगातार इसका समाल करने से दोस्तों आपके सफेद बाल धीरे-धीरे काले होने शुरू हो जाएंगे ये एक पर्मेंट सलुशन है दोस्तों तो पर्मेंट सलुशन के लिए पेशन्स रखने की जरूरत है ये एक एरवेदिक उपचार है किसी भी समस्या को दूर करने के लिए जड़ से कम करता है तो टाइम तो देखी लगता है साथ से लेकर आठ में लगातार इसका समाल कीजिए ठैंक्स रवाचिंग